गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel AMU class के टीजीटी पीजीटी सुपर संडे महामैराथन के रात के आठ बजे के आज के इस वीडियो में। तो चलिए साथियों, आज हमने कुछ ऐसे ऐसे प्रश्न लिए हैं जैसे कि पाश्चात्य कला से कुछ प्रश्नों की सीरीज है। यूँ कह लीजिए कि सुपर संडे में आज कुछ मिक्स प्रश्न हैं जिसे आप बेहद पसंद करेंगे बाकी सभी वीडियो की तरह। और अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा ताकि बाकी लोग भी इस टीम में जुड़ें। और चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न की। सुपर संडे 50 प्रश्नों की महामैराथन का पहला प्रश्न आपके सामने है और प्रश्न का कहना है, मानवतावाद किसकी कुंजी है? पुनरुत्थानवाद की, स्वच्छंदतावाद की, यथार्थवाद की या उत्तर प्रभाववाद की? जो मानवता है, मानवतावाद, वो कुंजी है, चाबी है। कुंजी का मतलब होता है चाबी, ठीक है। वो किसकी चाबी है इन चारों ऑप्शनों में से, ठीक है। तो पहले प्रश्न की शुरुआत हो चुकी है। डेली रात आठ बजे ये प्रश्न आपके चलते हैं और हमेशा ऐसे ही आपको AMU class देता रहेगा बेहतरीन प्रश्नों की श्रृंखला, चाहे एग्जाम इस राज्य का हो या किसी भी राज्य का हो। तो पहले प्रश्न की शुरुआत अब कर देते हैं हम लोग उत्तर से। तो पहले प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा पुनरुत्थानवाद का। मानवतावाद किसकी कुंजी है? पुनरुत्थानवाद का। दूसरा प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या दो क्या कह रहा है। दूसरे प्रश्न का कहना है, गोथिक युग का चित्रकार जिसके चित्रों में पुनर्जागरण का चित्रकला को जन्म दिया, ठीक है। गोथिक युग का जो चित्रकार है जिसके चित्रों में पुनर्जागरण का की चित्रकला का, यानी उसके चित्रों ने, यानी इसमें से उसके वो चित्रकार है जिसके चित्रों ने पुनर्जागरण काल की चित्रकला को जन्म दिया, उनका नाम क्या था? चिमाबू, दुच्चो, जियोत्तो या बेतिचेल्लो, ठीक है। पहले ही मैंने बताया है कि कुछ पाश्चात्य से होंगे, कुछ जो है आधुनिक से भी बेहतरीन क्वेश्चन है। और आखिरी में आपके लिए एक प्रश्न है आज के इस सुपर संडे मैराथन के 50 प्रश्नों की श्रृंखला में आपके लिए एक प्रश्न है आखिरी में, जिसे आज आपको सवाल के रूप में दिया गया है, वो कमेंट्स में आप जरूर बताइएगा, ठीक है। तो दूसरे प्रश्न का जो सही जवाब है वो हो जाएगा आपका जियोत्तो, ठीक है। बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या तीन देखिएगा। तीसरे प्रश्न का कहना है, यूरोप की प्रारंभिक पुनर्जागरण युग की कला का समय है। यूरोप की प्रारंभिक पुनर्जागरण युग की जो कला का टाइम है वो क्या है? 1400 से 1480 ईसा, 1410 से 1490 ईसा, 1420 से 1500 ईसा या 1430 से 1510 ईसा। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ कि आपके कमेंट्स आ रहे होंगे मेरे उत्तर से पहले आज के इस संडे मैराथन के वीडियो में 50 प्रश्नों की श्रृंखला के, जिसका तीसरा प्रश्न आपसे जो पूछ रहा है उसका सही जवाब हमारा जो होगा वो हो जाएगा 1420 से 1500 ईसा। चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या चार देखिएगा। चौथे प्रश्न का कहना है, पुनर्जागरण कला किस देश के केंद्रों में फली फूली? पुनर्जागरण कला किस देश के केंद्रों में फली फूली, मतलब अच्छे तरीके से विकसित हुई? इटली में, फ्रांस में, इंग्लैंड में या जर्मनी में? तो साथियों, आपकी जो स्पेशल सीरीज चल रही है उसमें आज आपका संडे मैराथन चल रहा है और संडे मैराथन में 50 प्रश्न हैं आपके आज के इस सीरीज में। और चौथे प्रश्न का कहना है कि पुनर्जागरण कला किस देश के केंद्रों में फली फूली? तो इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा इटली में। आगे बढ़ते हैं और पांचवें प्रश्न का हम लोग जिक्र करते हैं। प्रश्न संख्या पाँच। पांचवा प्रश्न कह रहा है, उच्च पुनर्जागरण काल के चित्रकार का नाम बताइए। उच्च पुनर्जागरण काल के एक चित्रकार हैं इनमें से, क्या उनका नाम जोत्तो है, फ्रा एंजेलिको, बेतिचेल्ली या राफेल? टीजीटी पीजीटी महामैराथन सुपर संडे सीरीज के रात के आठ बजे के वीडियो में पांचवें प्रश्न की हम लोग जिक्र कर रहे हैं और उसका कहना है कि उच्च पुनर्जागरण काल के चित्रकार का नाम बताना है, इसमें से कौन सा है? तो वो है राफेल। कौन है? राफेल। छह नंबर प्रश्न की बात करने वाले हैं। प्रश्न संख्या छह देखिएगा। छठे प्रश्न का कहना है, आदम की उत्पत्ति, आदम की उत्पत्ति यानी आदम का जन्म, ये जो प्रमुख चित्र है किस पुनरुत्थानकालीन चित्रकार ने बनाया है? आदम की उत्पत्ति नामक प्रमुख चित्र किस पुनरुत्थानकालीन चित्रकार ने बनाया है? लियोनार्डो दा विंची ने बनाया है, माइकल एंजिलो ने बनाया है, राफेल ने बनाया है या एल ग्रेको ने बनाया है? इसमें से कौन सा वो पाश्चात्य कलाकार है जिसने आदम का की उत्पत्ति या कह लीजिए उसको कभी-कभी ऐसे भी देता है आदम का जन्म, ठीक है, आदम और हव्वा, ठीक है, दो लोग थे।
तो इसको बनाने वाले कलाकार कौन हैं? तो साथियों इसको बनाने वाले कलाकार हैं माइकल एंजिलो। ठीक है, पढ़ेंगे हम लोग सातवें प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या सात देखिएगा। सातवें प्रश्न का कह रहा है सिस्टीन चैपल, यानी जिसको कहते हैं हम लोग सिस्टीन चैपल को हम लोग छोटा गिरजाघर भी कहते हैं, उसके छत में रंगलेप करने के लिए इस्तेमाल किया गया जाने वाला प्रमुख माध्यम, यानी सिस्टम चैपल यानी छोटा गिरजाघर का जो छत है उसके रंगलेप में जो इस्तेमाल किया गया है रंगलेप, उसमें उसका माध्यम क्या है? तैल वर्ण है यानी तैल रंग, जल वर्ण है यानी जल रंग, मोजाइक है या फ्रेस्को तकनीक है, क्या है? तो फटाफट ड्रॉप करते रहिए अपने प्रश्नों के उत्तर के महामैराथन के पचास प्रश्नों की संडे सीरीज के आज के इस वीडियो में, जिसका सातवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे है। और उम्मीद करूंगा कि आज बहुत ही इस टेस्ट को बेस्ट करके देंगे आप हमें। कल भी आपका प्रश्न बहुत बेस्ट था, उत्तर भी आपका बहुत बेस्ट था। तो साथियों सातवें प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा फ्रेस्को तकनीक में। ठीक है, आठवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या आठ देखिएगा। आठवें प्रश्न का कहना है कि किसने विश्व प्रसिद्ध सिस्टीन चैपल छत 1505 से लेकर 1512 में चित्रित किया। यानी अभी जो थोड़ी देर पहले पहला पढ़ा आपने कि सिस्टीन चैपल यानी छोटा गिरजाघर का जो छत था उसको चित्रित किया गया फ्रेस्को तकनीक में। किया किसने था उसको तकनीक में चित्र चित्रित? दा विंची ने यानी लियोनार्डो दा विंची ने, ब्रुनेलेस्की ने, माइकल एंजिलो ने या रेम्ब्रांट ने। ठीक है, तो किसने किया? यह है आपका आठवां प्रश्न पचास प्रश्नों की आज की इस महामैराथन की श्रृंखला में। और आठवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा आपका माइकल एंजिलो ने किया था। ठीक है, नौ नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या नौ देखिएगा। नौ नंबर प्रश्न का कहना है the last judgement, the last judgement के चित्रकार का नाम बताना है कि क्या the last judgement Leonardo da Vinci ने बनाया, बेतिचेल्ली ने बनाया, माइकल एंजेलो ने बनाया या रेनवा ने बनाया। टीजीटी जो है दो हज़ार इक्कीस जो चल हुआ था उसमें बारह क्वेश्चन जो थे आपके पाश्चात्य से थे और पाश्चात्य शैली हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है, टीजीटी के, लेकिन थे, इसलिए कोई गारंटी नहीं है कि इतना क्वेश्चन कहाँ से पूछ लिया जाए, इसलिए हर टॉपिक को टच करिएगा। आप पीजीटी के सिलेबस को मान के चलिएगा टीजीटी में पढ़ाने के लिए, ठीक है, तभी जाके आप सक्सेस हो पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और इस नौ नंबर प्रश्न का पहले उत्तर देख लेते हैं क्या होगा। तो इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा माइकल एंजेलो के द्वारा। दसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दस।
दस नंबर प्रश्न का कहना है, माइकल एंजेलो इस गिरजाघर का प्रमुख स्थापत्य था। माइकल एंजेलो इस यानी इन चारों में से किस गिरजाघर का प्रमुख स्थापत्य था? सिस्टिन गिरजा, सेंट मैथ्यू गिरजा, सेंट पीटर्स गिरजा या बर्थेलम्यू गिरजा। तो ऊपर जो प्रश्न आप पढ़ते आ रहे हैं उसी से रिलेटेड ये सब क्वेश्चन टच किए गए हैं, ताकि आपको किस किस तरह के क्वेश्चन घुमाए जाते हैं एग्जाम में वो आपको क्लियर समझ में आए। तो माइकल एंजेलो ने जो है सिस्टन चैपल की छत को फ्रेस्को तकनीक में रंगा था, इसलिए सिस्टन गिरजा यानी गिरजाघर, छोटा गिरजाघर, ठीक है। तो दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए राइट आंसर हो जाएगा दस का। बढ़ते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या ग्यारह। ग्यारहवें प्रश्न का कहना है, माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित डेविड की कुल ऊंचाई है। यानी माइकल एंजेलो ने एक मूर्ति बनाई है डेविड की, उसकी कुल ऊंचाई यानी कितनी ऊंचाई की है जिसको उन्होंने बनाया है। क्या वो सिर्फ पंद्रह फीट की है, अट्ठारह फीट की है, दस फीट की है या बाईस फीट की है? तो चलिए साथियों, कमेंट्स करिएगा दिल से, लाइक करिएगा दिल से अगर अच्छा लगता है वीडियो को तो, और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपके शेयर से हमारी टीम होगी मजबूत और हम कुछ और बेस्ट करने की पूरी कोशिश करते रहेंगे। तो डेविड की कुल ऊंचाई जो माइकल एंजेलो के द्वारा बनाई गई, उसकी पूरी ऊंचाई जो है वो है 18 फीट की। बारहवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या बारह देखिएगा। प्रश्न क्या कहना है, सिस्टिन मेडोना को किसने चित्रित किया? चित्र का नाम है सिस्टिन मेडोना। चित्रकार का नाम पूछ रहा है कि क्या लियोनार्डो दा विंची ने किया, बेतिचेल्ली ने किया, राफेल ने किया या मैसिचियो ने किया। मैंने पहले ही बताया है कि आज के जो मैराथन है उसमें मिक्स क्वेश्चन के सीरीज है, ठीक है। मिक्स क्वेश्चन मतलब पाश्चात्य से भी हैं, आधुनिक से भी हैं, मतलब कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से मिक्स करके कुछ अच्छे क्वेश्चनों की सीरीज को मैंने तैयार किया है और पूरी उम्मीद है कि आज आपको बेहद पसंद आएगा, ठीक है। तो सिस्टीन मेडोना को किसने चित्रित किया, यह है हमारा बारहवां प्रश्न, और बारहवें प्रश्न का सही जवाब होगा राफेल ने किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तेरहवें प्रश्न का जिक्र करेंगे। प्रश्न संख्या तेरह कह रहा है marriage of virgin, marriage of virgin ये एक चित्र है और चित्रित किया गया है किसके द्वारा? लियोनार्डो द विंची के द्वारा, टर्नर, ड्यूरर या राफेल। ठीक है, अब एक कमेंट्स मैं लूँगा कल, इसमें एक कमेंट्स आया था मेरे उस पर व्हाट्सअप पे, और व्हाट्सअप पे उन, उन जनाब ने जो है सिलेबस भेजा था और लिखा था कि सर ये जो सिलेबस दिया है इसी के अनुसार हमको पढ़ाइए। तो उनसे मैं कहना चाहूँगा, मेरे चैनल पे जुड़े हैं तो आ, बिना नाम लिए, कि जो सिलेबस आपने भेजा था मित्र, वही सिलेबस है टीजीटी का जो मैं पढ़ा रहा हूँ, कोई और दूसरा सिलेबस है नहीं, और ना ही कोई सिलेबस आयोग ने दूसरा बनाया है और ना ही कोई उसमें परिवर्तन किया है। कोई ऐसा परिवर्तन तो आप लोग को नहीं दिखा होगा उस सिलेबस में, इसलिए उसी सिलेबस के अनुसार मैं चल रहा हूँ। ठीक है, तो तेरहवें प्रश्न का जो सही जवाब है वो हो जाएगा राफेल ने। चौदह नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न संख्या चौदह देखिएगा। चौदहवें प्रश्न का कहना है, यूरोप की कला में किस कलाकार को डिवाइन पेंटर कहा जाता है? यूरोप की जो कला है उसमें कौन से कलाकार को डिवाइन पेंटर के नाम से पुकारा जाता है? माइकल एंजेलो को, जॉर्जियोन को, लियोनार्डो द विंची को या राफेल को? तो सुपर संडे महामैराथन स्पेशल क्लास के आज के इस वीडियो में एक बार फिर से आपका हम स्वागत करते हैं और चौदहवें प्रश्न का जो हम जिक्र कर रहे हैं उसका आपको कमेंट्स में उत्तर दे देना है मेरे उत्तर से पहले कि यूरोप की कला के किस कलाकार को डिवाइन पेंटर का नाम दिया गया या पुकारा गया या कहा गया, तो वो थे राफेल जी। ठीक है, पंद्रहवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या पंद्रह देखते जाइए, आपको कुछ ना कुछ चेंजिंग मिक्स होता जाएगा आगे प्रश्नों में। पंद्रहवां प्रश्न का कहना है कि बिंदु चित्रण पद्धति आरंभ करने वाले कलाकार का नाम बताएं। बिंदु चित्रण पद्धति को शुरू किया सबसे पहले किस कलाकार ने, यानी उस कलाकार का नाम क्या है जिसने बिंदु चित्रण पद्धति का शुरुआत किया था। आपको पता ही है बिंदु चित्रण पद्धति, आपने देखा होगा एलकेजी और एलकेजी यूकेजी का जो बच्चा होता है उसका जो बुक मिलता है उसमें कॉपी लिखने के लिए नहीं मिलता है, कॉपी से ज़्यादा उसमें जो है डॉट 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 करके ए बी सी डी ये सब लिखा होता है, वो पेंसिल से उस पर दोहराता है, उसी को कहते हैं बिंदु। तो बिंदु चित्रण भी किया जाता है, ऐसे ऐसे डॉट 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 करके मार्क करते जाइए, बिंदु चित्रण। ठीक है, उसी की बात कर रहे हैं। तो उसका आरंभ सबसे पहले डेगा ने किया, रेनवार ने, वान गॉग ने या जॉर्ज सोरा ने, किसने किया? तो उस शख्सियत का नाम है सोरा, जिसने बिंदु चित्रण पद्धति का आरंभ किया। ठीक है, सोलहवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या सोलह।
सोलहवें प्रश्न क्या कहना है साथियों कि उस उत्तर प्रभाववादी चित्रकार का नाम बताइए जिसने ताहिती में चित्रण कार्य किया था। उत्तर प्रभाववादी चित्रकार जिसने ताहिती में चित्रण कार्य किया था, उस कलाकार का नाम आपको बताना है कि क्या है उस कलाकार का नाम। चलिए फटाफट जो है ताहिती शब्द आपके दिमाग में रहना चाहिए, याद रखिएगा। ताहिती जो शब्द है, ये जो मैं सर्किल कर रहा हूँ, ये ताहिती शब्द आपके दिमाग में बस बैठा के रखिएगा और वो लॉजिक आप पकड़ लेंगे क्वेश्चन का। इसके उत्तर प्रभाववादी चित्रकार ताहिती में चित्रण कार्य किया था, उनका नाम मातिस था, सेजा, वान गाग या पॉल गॉगेन। सोलहवें प्रश्न का कहना है और सही जवाब है आपका पॉल गॉगेन। याद रखिएगा ताहिती में शब्द जहां भी आए पॉल गॉगेन ही उसके कर्ता धर्ता माने गए हैं। ठीक है, सत्रहवें प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न संख्या सत्रह। साथियों प्रश्न संख्या सत्रह पे हैं हम लोग। सुपर संडे मैराथन पचास प्रश्नों की सीरीज का सत्रहवां प्रश्न आपसे कह रहा है, जयपुर ब्लू पाटरी के पुनरुत्थान की पृष्ठभूमि में कौन था? जयपुर ब्लू पाटरी का जो पुनरुत्थान था उसकी पृष्ठभूमि में इसमें से कौन शख्सियत था? के बी जेना, देवीलाल पाटीदार, कृपाल सिंह शेखावत या मनसिमरन सिंह। कौन है जयपुर ब्लू पार्टी के पुनरुत्थान की पृष्ठभूमि में शामिल इसमें से? हमारा सत्रहवां प्रश्न यही है। महामैराथन के संडे सुपर सीरीज के आज के इस वीडियो का हमारा सत्रहवां प्रश्न यही है। ठीक है साथियों, तो चलिए सत्रहवें प्रश्न का जवाब भी देख लेते हैं। आपके कमेंट्स आ रहे होंगे, पूरी उम्मीद है। कृपाल सिंह शेखावत को दर्जा दिया गया उसका। ठीक है, अट्ठारह नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न संख्या अट्ठारह देखिएगा। अट्ठारह नंबर प्रश्न का कहना है, उत्तर प्रदेश में किस स्थान की ब्लैक पॉटरी प्रसिद्ध है? कहाँ की? यूपी का कौन सा जगह है जहाँ की ब्लैक पॉटरी काफ़ी अच्छी खासी प्रसिद्धि हासिल किए हुए हैं? चुनार, रामपुर, लखनऊ या निजामाबाद? किसे? ठीक है, चलिए अट्ठारह नंबर प्रश्न, कमेंट्स आपके पूरी उम्मीद के साथ है कि पूरी तेजी से स्पीड के साथ आ रहे होंगे आपके कमेंट्स साथियों। और हमारे अठारहवें प्रश्न का सही जवाब होगा निजामाबाद। उन्नीस नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे, प्रश्न संख्या उन्नीस देखिएगा क्या कह रहा है।
उन्नीसवें प्रश्न का कहना है black pages of the Indian Republic, black pages of the Indian Republic एक प्रसिद्ध चित्रकला चित्रला चित्रकला श्रृंखला, इनकी एक प्रसिद्ध चित्रकला श्रृंखला है। ठीक है, जी आर संतोष की, रणबीर सिंह बिष्ट की, परितोष सेन की या लालू प्रसाद शाह की। Black pages of the Indian Republic इनमें से किन की एक प्रसिद्ध चित्रकला श्रृंखला है? ठीक है, यह है हमारा उन्नीस नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब होगा रणबीर सिंह बिष्ट की। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या बीस की तरफ। धीरे धीरे प्रश्नों की श्रृंखला को हमने बीसवें प्रश्न तक ला दिया है और आज आपका एक सवाल है मेरे पास, मैंने पूछा है वीडियो के आखिरी में पचास नंबर प्रश्न के रूप में, जिसके ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स पूरी उम्मीद करूंगा कि आ जाएंगे। तो बीसवें प्रश्न का कहना है कि के जी सुब्रमण्यम का प्रसिद्ध म्यूरल किस शहर में लगा है इस समय? के जी सुब्रमण्यम साहब का जो म्यूरल है वो कौन से शहर में इस ऑप्शन के अनुसार लगा है? क्या दिल्ली में लगा है वो, मुंबई, लखनऊ या बनारस? ठीक है, तो चलिए साथियों, पचास प्रश्नों की मैराथन श्रृंखला का आगाज हो चुका है संडे के आज के इस वीडियो का, और जिसमें बीस प्रश्न तक हम लोग कवर कर चुके हैं और बीसवें प्रश्न का जवाब आप कमेंट्स में दे रहे होंगे मेरे उत्तर से पहले, और इसका जवाब जो होगा वो हो जाएगा लखनऊ में उस प्रसिद्ध म्यूरल को बनाया के जी सुब्रमण्यम साहब ने। इक्कीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या इक्कीस देख लेते हैं क्या कह रहा है हमारा इक्कीसवां प्रश्न। भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला बुक का नाम है। पूछ रहा है राइटर कौन है इसके? अजीत घोष, जगदीश गुप्त, अमरनाथ दत्त या एंडरसन। इस चारों विकल्प में से कौन सी शख्सियत ने लिखा है बुक भारतीय प्रागैतिहासिक काल यानी आदिमानव की कला का काल के नाम से, जिसका नाम है भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला, और इसके राइटर, इसके लेखक जो हैं वो हैं जगदीश गुप्त जी। ठीक है, बाईसवें प्रश्न की हम लोग बात करने वाले हैं। प्रश्न संख्या बाईस देखिएगा, ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न पे हम लोग पहुंच चुके हैं और प्रश्न का कहना है भारतीय मूर्तिकला नागरी प्रचारणी सभा काशी, भारतीय मूर्तिकला नागरी प्रचारणी सभा काशी के लेखक कौन हैं?
कल्याण कृष्ण, आनंद कृष्ण, कंवल कृष्ण या राय कृष्ण दास। यानी भारतीय मूर्तिकला कोष्ठ में नागरी प्रचारिणी सभा काशी उसको कहा गया, उसके लेखक के रूप में इसमें से कौन सी शख्सियत को हम जानते हैं, बाईसवें प्रश्न का कहना है। और इसका सही जवाब जो हमारा होगा वो हो जाएगा कला इतिहासकार राय कृष्णदास। ठीक है, चलिए तेईस नंबर प्रश्न की बात करने वाले हैं हम लोग। प्रश्न संख्या तेईस, धीरे धीरे प्रश्नों की श्रृंखला आगे बढ़ते हुई तेईसवें प्रश्न का कहना है प्रिंसिपल ऑफ आर्ट, बुक का नाम है प्रिंसिपल ऑफ आर्ट, राइटर का नाम पूछ रहा है कौन है। I H Richard ने लिखा इस बुक को, सुसन लैंगर ने लिखा, हर्बर्ट रीड ने लिखा या आर डी कलिंगवुड ने लिखा। इसमें से कौन सी शख्सियत ने प्रिंसिपल ऑफ आर्ट नामक बुक को रिटर्न किया, लिखा, लेखक के रूप में जाना जाता है कौन? तो चलिए साथियों कमेंट्स करते रहिए आज के इस सुपर महामैराथन के 50 प्रश्नों की श्रृंखला का, और हमारे इस तेईसवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा आर जी कलिंगवुड के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न जो है वो है आपका 24 नंबर। 24 नंबर प्रश्न का कहना है बृहत कला कोश, बृहत कला कोश के राइटर हैं ज्योतिष जोशी, रूप नारायण बाथम, शेखर सेन या विनोद भारद्वाज। तो चलिए फटाफट ड्रॉप करते रहिए, प्रश्नों को ड्रॉप करिए, पूरे स्पीड के साथ अपनी मैराथन क्लास को अटेंड करिए। स्पीड का मतलब ये नहीं कि बिना पढ़े इस पूरे झटके के साथ आंसर को दीजिए। स्पीड का मतलब ये कि आराम से पढ़िए और फटाक से आंसर दीजिए, ठीक है। और एक बार में ही अपने आंसर को कंफर्म रखिए, ये नहीं कि दोबारा ये होगा ये होगा, तभी जाके आप 50 प्रश्नों में कितना किए हैं वो क्लियर कर पाएंगे ईमानदारी से। तो हमारे बृहत कला कोश के लेखक के रूप में जाने जाते हैं विनोद भारद्वाज जी। अब 25वें प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाफ कंप्लीट कर चुके हैं हम, 50 में से 25 पूरे हो चुके। 25वें प्रश्न का कहना है स्पिरिचुअल इन आर्ट के लेखक कौन है? स्पिरिचुअल इन आर्ट पुस्तक का नाम है और इस राइटर का नाम बताना है कि जेसार जान ने लिखा, विक्टर बासरेली ने लिखा, कांडिश्की ने लिखा या अगस्त मेके ने लिखा। ठीक है, पहले ही बताया है हमने आपको कि सुपर संडे में मिक्स स्पेशल सीरीज की क्लास चल रही है आपकी क्वेश्चनों की, और जिसके 25 प्रश्न आपके पूरे होने जा रहे हैं। और 25वें प्रश्न का सही जवाब है कांडिश्की ने लिखा है स्पिरिचुअल इन आर्ट।
छब्बीस नंबर प्रश्न की बात करने वाले हैं। प्रश्न संख्या छब्बीस देखेंगे आप लोग। छब्बीसवें प्रश्न का कहना है, पुस्तक मीनिंग ऑफ आर्ट, यानी उस जिस पुस्तक का नाम है मीनिंग ऑफ आर्ट, उसके लेखक कौन है? Clive Well, Collingwood, Herbert Read, I A Richard. किसने लिखा मीनिंग ऑफ आर्ट नामक पुस्तक? 26 यानी 26 नंबर प्रश्न संडे मैराथन का, और इसका सही जवाब होगा हर्बर्ट रीड के द्वारा लिखा गया। सत्ताईसवें प्रश्न की तरफ बढ़ रहे हैं। प्रश्न संख्या 27 की तरफ रुख करते हैं और प्रश्न संख्या 27 का कहना है ट्रांसफॉर्मेशन पुस्तक के लेखक हैं। पुस्तक का नाम है ट्रांसफॉर्मेशन और लिखा किसने? क्लाइव वेल ने, ब्रिडले ने, एम एफ हुसैन ने या रोजर फ्राई ने। ठीक है, तो चलिए साथियों ड्रॉप करते रहिए, फटाफट फटाफट कमेंट्स करते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आप नए हैं तो बेल आइकन के साथ, तभी आपकी नोटिफिकेशन आपको डेली मिलती रहेगी और बाकी कुछ भी इन्फॉर्मेशन आएगा तो आपको मिलता रहेगा जब नोटिफिकेशन अपडेट रहेगा आपका तो। ठीक है, और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है रोजर फ्राई ने। अट्ठाईसवें प्रश्न का जिक्र करने वाले हैं। प्रश्न संख्या 28 देखिएगा। 28 नंबर प्रश्न का कहना है the Hindu view art of art, the Hindu view of art, इस पुस्तक को लिखा हैवेल साहब ने, पर्सी ब्राउन ने, डॉक्टर मुल्कराज आनंद ने या आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अच्छी खासी पुस्तकों के भी इसमें हमने शामिल कर दिया है आज के इस वीडियो में, इस मैराथन में, ताकि जो है आपको हर एंगल से, हर तरफ से तोड़ मरोड़ के आपके क्वेश्चनों को 50 के मैराथन का मैं बनाता हूं, ताकि किसी तरह की कोई मुश्किल का सामना आपको आगे कल भर्ती में जब बैठे तो ना करना पड़े। ठीक है, कोशिश तो यही रहती है, आगे भगवान मालिक है, अल्लाह मालिक है, खुदा मालिक है, गॉड मालिक है, जो भी कह लीजिए अपने शब्दों में। और इस प्रश्न का सही जवाब है डॉक्टर मुल्कराज आनंद के द्वारा लिखा गया यह बुक है the Hindu view of art. 29 number प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या 29 को देखिएगा। कहना है द फ्लेम्ड मोजैक भारतीय समकालीन चित्र उन्नीस सौ संतानवे पुस्तक के लेखक कौन है? द फ्लेम्ड मोजैक भारतीय समकालीन चित्र 1997 में लिखी गई इस पुस्तक को क्या कपिल वात्स्यायन ने लिखा, गीति सेन ने लिखा, कृष्ण चैतन्य ने लिखा या नवेली तुली ने लिखा?
उनतीसवां प्रश्न का कहना है, भारतीय समकालीन चित्र 1997 द फ्लेम्ड मोज़ेक किस कलाकार के द्वारा लिखी गई, किस राइटर के द्वारा लिखी गई पुस्तक है? तो वो है नवेली तुली के द्वारा लिखी गई। प्रश्न संख्या तीस की तरफ हम लोग बढ़ चुके हैं। तीस नंबर प्रश्न आपके सामने है और प्रश्न का कहना है Indian sculpture and iconography, Indian sculpture and iconography, पूरे इस बुक का नाम यही है और इसके लेखक कौन है? Ganapati V Sthapati, Rai Krishnadas, B S Agarwal या Ghulam Mohammad Sheikh. Indian sculpture and iconography नाम है उस पुस्तक का, राइटर का नाम आपको बताना है और इस मैराथन के तीसरे प्रश्न को कंप्लीट करना है और आगे अपने प्रोसेस को 50 प्रश्नों की इस श्रृंखला में बढ़ते चले जाना है आपको, ठीक है। तो चलिए तीसवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा आपका ए, गणपति बी स्थपति। बढ़ते हैं इकतीस नंबर प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या थर्टी वन। इकतीसवें प्रश्न का कहना है मूविंग फोकस किसकी रचना है? मूविंग फोकस रचना है के जी सुब्रमण्यम साहब की, गणेश पाइन की, रघु राय की या अमन अल्लाना की, ठीक है। तो चलिए ड्रॉप करते रहिए, फटाफट प्रश्नों को ड्रॉप करिए और सुपर संडे मैराथन के आज का फाइनल सबमिट करने से पहले अपने सवाल का जवाब ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में दीजिएगा जो हमने आज आपसे पूछा है। तो इकतीसवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हमारा क्या हो जाएगा साथियों? तो वो हो जाएगा के जी सुब्रमण्यम साहब की रचना है मूविंग फोकस। बत्तीस नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे, प्रश्न संख्या थर्टी टू। बत्तीसवें प्रश्न का कहना है बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली के लेखक हैं। ये भी एक पुस्तक है, नाम है बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली। क्या पर्सी ब्राउन ने लिखा उसे, स्टेला क्रेमेरिच के द्वारा लिखा गया है, अवनींद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है या सितारा देवी के द्वारा लिखा गया है? बागेश्वरी शिल्प प्रबंधावली। और एक बात कहना चाहता हूँ, अगर कोई इसमें हमारे साथ बिहार का बच्चा जुड़ा हो, अगर अगर कोई भी बच्चा जो हमारे यूट्यूब चैनल पे हमारे सब्सक्राइबर में कोई बिहार का बच्चा जुड़ा है तो ज़रा मुझसे ज़रूर संपर्क करेगा मेरे व्हाट्सअप नंबर पे अपने नाम के साथ और पता के साथ कि कहाँ से बोल रहा है वो बच्चा, ठीक है। उससे मुझे कुछ थोड़ी डिस्कशन करनी है। तो अगर कोई भी बच्चा बिहार से तैयारी करने वाला जुड़ा हो तो इस नंबर पे ज़रूर संपर्क करेगा साथियों, ठीक है। और इसका सही जवाब है अवनींद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई, ठीक है।
तैंतीस नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न संख्या थर्टी थ्री। तैंतीसवें प्रश्न का कहना है, इंडिका नामक पुस्तक लिखित है किस काल में? मौर्य काल में, गुप्त काल में, कुषाण काल में या आधुनिक काल में? इंडिका नामक पुस्तक को किस काल में लिखा गया, ये आपको कमेंट्स में बताना है। और उसके बाद कमेंट्स में जो चीज़ें बताना है वो ये बताना है कि इस पुस्तक के लेखक कौन है, इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है, और हमको आपको कमेंट्स में यही बताना है। और इसका जो उत्तर होगा वो हो जाएगा मौर्य काल। इंडिका जो है वो मौर्य काल में लिखी गई, किसके द्वारा लिखी गई, कमेंट्स करिएगा। चौंतीस नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न संख्या चौंतीस, ध्यान से देखिएगा। औरंगजेब का बुढ़ापा, यानी औरंगजेब बादशाह के जो बुजुर्ग होने का दौर था, यानी बुजुर्ग अवस्था में, यानी बुढ़ापा की अवस्था में बनाया था एक कलाकार ने उनको, बिल्कुल बूढ़ा अवस्था में उनको बनाया था। असित कुमार हल्दर ने बनाया था, यामिनी रंजन राय साहब ने बनाया था, नंदलाल बसु जी ने बनाया था, या बंगाल शैली के कलाकार अवनींद्रनाथ टैगोर जी ने बनाया था। इसमें से किस आधुनिक कलाकार ने अवनींद्रनाथ का बुढ़ापा नामक कृति कह लीजिए या चित्र कह लीजिए बनाया था? तो साथियों, उस शख्सियत का नाम है अवनींद्रनाथ टैगोर। अब इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन देखिए आपके सामने है। पैंतीसवें प्रश्न का कहना है, जो औरंगजेब का वृद्धावस्था, यानी औरंगजेब यानी औरंगजेब का बुढ़ापा, अभी आपने देखा वही वृद्धावस्था कहिए या बुढ़ापा, ये जो चित्र बनाया अवनींद्रनाथ टैगोर साहब ने वो इस समय कहाँ रखा गया है? राज्य पुस्तकालय रामपुर में, बोस्टन संग्रहालय में, शाही पुस्तकालय में या बौद्ध संग्रहालय में? तो चलिए, पचास प्रश्नों की मैराथन है, महामैराथन है आज का आपका संडे स्पेशल में, और आप हैं पैंतीसवें प्रश्न की तरफ, जिसका कहना है कि औरंगजेब का वृद्धावस्था या बुढ़ापा जो चित्र बना वो सुरक्षित किया गया कहाँ? राज्य पुस्तकालय रामपुर में, वहीं सुरक्षित किया गया है। ठीक है, छत्तीस नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या छत्तीस, आपके प्रश्नों में फिर से अब चेंजिंग हो रही है, अगला टॉपिक चेंज हो रहा है, देखते रहिए। आपके टॉपिक में आज के मैराथन की जो टॉपिक चल रही है आपकी पचास प्रश्नों की, उसमें हर कुछ क्वेश्चनों के बाद आपको बदलाव दिखाई देता हुआ नजर आएगा प्रश्नों में। तो अब हमारा प्रश्न जो कह रहा है छत्तीस नंबर, वो कह रहा है कला नीलामी की ऑनलाइन संस्था सैफरन आर्ट कौन संचालित करता है? यानी कलाकारों की नीलामी की ऑनलाइन संस्था एक है जिसका नाम है सैफरन आर्ट, और भी सारी संस्थाएं हैं, लेकिन सैफरन आर्ट को कौन संचालित करता है पूछ रहा है।
मीनल बाजीरानी करती हैं, सतीश गुजराल करते हैं, नंदिता दास करती हैं या सुबोध गुप्ता करते हैं। ठीक है, कौन है कला नीलामी की ऑनलाइन संस्था सैफरन आर्ट के संचालित करने वाले इसमें से? तो संचालित के रूप में हम जानते हैं जिसे वो हैं मीनल वजीरानी। ठीक है, सैंतीस नंबर प्रश्न की तरफ चल रहे हैं हम लोग। प्रश्न संख्या सैंतीस, हर एंगल से आपको मिक्स कर दिया है हमने। प्रश्नों की ऐसी मिक्स सीरीज हमने आपकी बनाई है जिसे आपको बेहद अच्छा लगेगा। जरूर बताइएगा आज के सुपर संडे में अच्छा लगेगा कि नहीं आपका ये वीडियो मेरा। सैंतीसवें प्रश्न का कहना है कि कंपनी शैली के चित्रण की जो तकनीक थी, कंपनी शैली की, वो क्या थी? यानी उस समय के कलाकार अपने चित्रण को कौन से तकनीक में इस्तेमाल किया करते थे? टेम्परा माध्यम में, एक्रेलिक रंग, फ्रेस्को तकनीक या जल रंग माध्यम। किस माध्यम में कंपनी शैली के चित्रकार अपने चित्र को अंजाम दिया करते थे? ठीक है, सैंतीसवें प्रश्न का कहना है और इसका सही जवाब है जल रंग यानी वाश तकनीक में। ठीक है, अड़तीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या अड़तीस क्या कह रहा है आपका। अड़तीसवें प्रश्न का थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, चलिए विकल्प आपका दिख नहीं रहा है इसलिए थोड़ा सा छोटा चाहिए हमको। अड़तीस नंबर प्रश्न देखिए, हिंदी काला नहीं है कला है, हिंदी कला पत्रिका कलानिधि के संपादक थे। ठीक है, हिंदी कला पत्रिका कलानिधि यानी कलानिधि उस कला पत्रिका का नाम है, इसके संपादक क्या डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी थे, राय कृष्ण दास और आनंद कृष्ण थे, नंदलाल बोस और सिस्टर निवेदिता या असित कुमार हल्दर। कौन है संपादक के रूप में जाने जाने वाले हिंदी कला पत्रिका कलानिधि के? तो वो हैं राय कृष्ण दास और आनंद कृष्ण। ठीक है, चलिए अगला है उनतालीस नंबर प्रश्न। उनतालीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, कलाकल्प और विहंगम पत्रिका, यानी दो है, एक का नाम है कलाकल्प, दूसरे का नाम है विहंगम। इस पत्रिका को कहाँ से संपादित होती है? ये पत्रिका अभी भी संपादित होती है, लेकिन इनमें से कहाँ से संपादित होती है ये पूछ रहा है। महामैराथन के 50 प्रश्नों की सीरीज में हम हैं उनतालीसवें प्रश्न पे और कमेंट्स फटाफट मारते जाइए। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली से प्रकाशित होती है, कला भारत कला भवन वाराणसी से, कला भवन शांति निकेतन से या इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र नई दिल्ली से। कलाकल्प और विहंगम पत्रिका कहाँ से संपादित होती है? उनतालीसवें प्रश्न का कहना है और सही जवाब है इसका इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र नई दिल्ली से।
और अब हम चालीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ चुके हैं साथियों, प्रश्न संख्या चालीस। और इसके बाद आपके पास सिर्फ दस प्रश्न हैं, जिसमें से नौ का तो उत्तर मैं बताऊंगा आपके साथ कमेंट्स में, लेकिन दसवां प्रश्न छोड़ दूंगा, वो आपके लिए होगा, आप बताएंगे आज। लेकिन पहले चालीसवें प्रश्न की बात कर लेते हैं। कह रहा है ग्यारह सिरों वाले बौद्धिक अवलोकितेश्वर का अंकन किस गुफा में है? यानी ग्यारह सिर वाले बौद्धिक अवलोकितेश्वर का अंकन कौन सी गुफा में हमें देखने को मिलता है? ठीक है, यह है आपकी मैराथन श्रृंखला की पचास प्रश्नों की चालीसवां प्रश्न। क्या कन्हेरी गुफा में देखने को मिलता है, भांजा गुफा में, जोगेश्वरी गुफा में या महाकाली गुफा में? कौन सी गुफा में? चलिए फटाफट करते जाइए कमेंट्स। और इसका सही जवाब है कन्हेरी गुफा। और अब बढ़ते हैं हम फाइनल सबमिट के करीब से, यहाँ से शुरुआत कर रहे हैं अब हम लोग, यहाँ से हमारी फाइनल सबमिट हो जाएगी आगे जाके इकतालीसवें प्रश्न की तरफ। अब खत्म होने से आप दस नौ क्वेश्चन दूर हैं। इकतालीसवां प्रश्न कह रहा है महाबलीपुरम में गंगा अवतरण का चित्र उत्कीर्ण किया गया संगमरमर से, ग्रेनाइट से, लाल बलुआ पत्थर से या इनमें से किसी से नहीं। तो मैराथन के पचास प्रश्नों की सीरीज में आप, आप आज हमें कमेंट्स में बताएंगे कि आपने कितना सही किया इस मिक्स क्वेश्चन के सीरीज को। महाबलीपुरम के गंगा अवतरण का जो चित्र उत्कीर्ण किया गया वो किस चीज़ से किया गया? संगमरमर से, ग्रेनाइट से, लाल बलुआ पत्थर से या इनमें से किसी से नहीं? तो साथियों ग्रेनाइट से किया गया है गंगा अवतरण का चित्र उत्कीर्ण महाबलीपुरम में। बयालीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या बयालीस देखिएगा। बयालीस नंबर प्रश्न का कहना है इनमें से कौन से कलाकार चित्रकार के अलावा म्यूरलिस्ट भी हैं? चित्रकार के साथ साथ म्यूरल भी किया उस कलाकार ने, और उस कलाकार का नाम क्या अपर्णा कौर है, अर्पिता सिंह, अंजलि इला मेनन या जया अप्पास्वामी। यानी वो एक फीमेल कलाकार है। ठीक है, ये ऐसे भी पूछ सकता है कि आपसे पूछ सकता था कि निम्न में से उस फीमेल कलाकार का नाम बताइए जो चित्रकार के साथ म्यूरलिस्ट भी है। ठीक है, तो चित्रकार के साथ म्यूरल के रूप में प्रसिद्धि पाने वाली कलाकार कौन है? तो वो हैं अंजलि इला मेनन, जो 80 प्लस की अपनी लाइफ को जी रही हैं अभी भी दुनिया में। ठीक है, तैंतालीस नंबर प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न संख्या तैंतालीस। तैंतालीसवें प्रश्न को देखिए क्या कह रहा है। फोर्टी थ्री प्रश्न का कहना है, ठाकुर मथुरा दास किस कलाकार का चित्र है? चित्र का नाम है ठाकुर मथुरा दास। किसने बनाया? विकास भट्टाचार्य ने बनाया, मंजीत बाबा ने बनाया, जगदीश स्वामीनाथन यानी जे स्वामीनाथन ने बनाया, या कृष्णा खन्ना ने बनाया? तो फटाफट ड्रॉप करिए क्योंकि अब आपका फाइनल सबमिट होगा कुछ देर के बाद प्रश्न, और हम चाहते हैं कि उसके पहले आप बेस्ट और बेस्ट में बेस्ट कर दें आज मैराथन में। तो ठाकुर मथुरा दास किस कलाकार का चित्र है? तो वो बनाया आपका विकास भट्टाचार्य जी ने। चौवालीस नंबर प्रश्न की बात करने वाले हैं, प्रश्न संख्या चौवालीस, फोर्टी फोर। प्रश्न क्या कहना है, स्वयं को अपना जगदीश स्वामीनाथन का शिष्य मानते थे। प्रश्न को एक बार फिर से ध्यान से समझिए। स्वयं को यानी खुद को इनमें से एक कलाकार अपना जगदीश स्वामीनाथन का शिष्य मानते थे, खुद को थे नहीं शिष्य मानते थे। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता देता हूं, तब आपको हो सकता है समझ में आ जाए। एकलव्य का नाम आपने सुना ही होगा। तो एकलव्य जो है, द्रोणाचार्य जो है उनको धनुर्विद्या नहीं सिखाए, मना कर दिए, इसलिए कि वो बालक जो है उस कुल से नहीं था जिस कुल में राम लक्ष्मण ने जन्म लिया था, तो इसलिए उन्होंने मना कर दिया। लेकिन उस एकलव्य ने उस गुरु द्रोणाचार्य की मूर्ति को बनाकर और उनको अपना गुरु मानकर, जबकि इन्होंने गुरु नहीं माना था, लेकिन उन्होंने अपना शिष्य नहीं माना था, लेकिन उन्होंने गुरु मानकर अपना धनुर्विद्या सीखी और अर्जुन से भी बेहतरीन धनुर्धर थे। ठीक है, ठीक उसी तरह से जगदीश स्वामीनाथन का शिष्य अपने आप को खुद वो स्वयं मानने लगे थे। कौन थे? विकास भट्टाचार्य, गणेश पाइन, परमानंद चोयल या मंजीत बाबा। अब एग्जाम्पल जो मैंने दिया है उससे आप अपनी बात को समझ गए होंगे और उत्तर भी आसानी से दे देंगे, और इसका सही जवाब है मंजीत बाबा थे वो। ठीक है, पैंतालीस नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या पैंतालीस देखिए क्या कह रहा है। फोर्टी फाइव नंबर प्रश्न का कहना है, death of Krishna, death of Krishna नामक चित्र किसने बनाया? मंजीत बाबा ने, जे स्वामीनाथन ने, गणेश भाई नहीं है, गणेश पाइन है, ठीक है, या सतीश गुजराल ने। डेथ ऑफ कृष्ण, कृष्ण की मृत्यु नामक चित्र किसने बनाया? ठीक है, पैंतालीसवां प्रश्न महामैराथन संडे स्पेशल सीरीज का, और इसका सही जवाब है मंजीत बाबा ने बनाया। ठीक है, छियालीस नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या फोर्टी सिक्स, महाभारत चित्र श्रृंखला बनाई किस कलाकार ने? सतीश गुजराल ने, कृष्ण खन्ना ने, कृष्ण रेड्डी ने या कानूराम शर्मा ने? तो चलिए 50 प्रश्न आपके होने जा रहे हैं पूरे, लेकिन हम देखते हैं आज के मैराथन का बेस्ट है किसका। महाभारत चित्र श्रृंखला किस आधुनिक कलाकार ने इसमें से बनाया है? तो वो बनाया है आपका कृष्ण खन्ना जी ने। सैंतालीसवें प्रश्न की बात करने वाले हैं। प्रश्न संख्या सैंतालीस देखिए क्या कह रहा है, फोर्टी सेवन। उर्दू नाटक समुंदर प्यासा है, यानी उस नाटक का नाम है, उर्दू नाटक जो है उसका नाम है समुंदर प्यासा है। इसके लेखक चित्रकार, यानी जो लेखक है वो एक चित्रकार भी है। इसमें इसलिए मैंने इस प्रश्न को इस तरह से बनाया है क्योंकि उर्दू नाटक समुंदर प्यासा है कि जो लेखक हैं वो एक चित्रकार भी हैं। कौन है वो? कृष्ण रेड्डी हैं, लक्ष्मण पै, जी आर संतोष या परमानंद चोयल। तो चलिए साथियों, महामैराथन है आपकी पचास प्रश्नों की और आप अब कंप्लीट कर चुके हैं, थोड़ी देर में कंप्लीट कर देंगे। उर्दू नाटक समुंदर प्यासा है के लेखक जो कि एक चित्रकार भी हैं वो थे जी आर संतोष साहब। अड़तालीस नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या अड़तालीस, two man in Banaras. Two man, ये वो वाला टू है, ध्यान दीजिएगा, टी डब्ल्यू ओ टू यानी दो, टू मैन इन बनारस, दो आदमी बनारस में, ठीक है। किसने बनाया ये? भूपेन खक्कर ने, ज्योति भट्ट, विवान सुंदरम या चिंतामणि कर? किस आधुनिक कलाकार की बनाई हुई चित्र है ये टू मैन इन बनारस, दो आदमी बनारस में, और इसको बनाया भूपेन खक्कर साहब ने, ठीक है। और अब उनचास नंबर प्रश्न जो हम आपको बताएंगे, आप भी कमेंट्स करिएगा, लेकिन इसके बाद का जो प्रश्न है वो है सुपर संडे के आज के हमारे साथियों के लिए सवाल, लेकिन पहले इसका जिक्र कर लेते हैं। प्रश्न है, स्वयं एक कलाकार के रूप में किस कलाकार की चित्रकारी है? स्वयं एक कलाकार के रूप में, यानी खुद को एक कलाकार के रूप में उन्होंने चित्रित किया अपने आप को, यानी सेल्फ पोर्ट्रेट जो कह रहे हैं ना, स्वयं को दिखाया कि मैं एक कलाकार हूं, उसी रूप में उस, उन, उस कलाकार ने अपनी चित्रकारी की। क्या वो अमृता शेरगिल थी, क्या वो विवान सुंदरम थे, क्या वो मंजीत बाबा थे या ज्योति भट्ट?
तो ये है आपका फाइनल क्वेश्चन जो आपको बताना है कमेंट्स में मेरे उत्तर से पहले, और इसके बाद जो प्रश्न आएगा वो आपका आज का सवाल होगा जिसे आपको कमेंट्स करना है ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। लेकिन पहले फाइनल सबमिट के इस क्वेश्चन को हम लोग क्लियर कर लेते हैं कि स्वयं एक कलाकार के रूप में किस कलाकार ने अपने आप को चित्रित किया, तो वो किया ज्योति भट्ट। ठीक है, और अब हमारे वीडियो का आखिरी प्रश्न आपका सवाल आज हमने लिया है जानबूझ के, एक सवाल आज आपसे पूछा जाए इसलिए। पचासवां प्रश्न आपका सवाल है, आपके स्क्रीन पे है और आपका सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि इंदिरा गुप्ता के अनुसार भारत के 50 प्रसिद्ध महिला कलाकारों में से एक हैं। यानी इंदिरा गुप्ता ने अपने शब्दों में कहा है कि भारत के 50 प्रसिद्ध महिला कलाकारों में से एक इनमें से भी हैं। वो कौन है? क्या वो अपर्णा कौर हैं, अर्पिता सिंह हैं, अंजलि इला मेनन हैं या के लक्ष्मा गौड़? किस कलाकार को भारत के 50 महिला कलाकारों में दर्जा दिया गया इंदिरा गुप्ता के अनुसार? ठीक है, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स से नवाजिएगा और सही उत्तर दीजिएगा बिल्कुल ईमानदारी से, बिना किसी सर्च वर्च के। और इसका उत्तर मैं कल आपको बताऊंगा भी, लेकिन मैं चाहता हूं कि आज अपना पहले उत्तर आप रिस्पांस में दें। तो साथियों बताइएगा कि आज की वीडियो लगी कैसी और कैसा लगा आज का आपका सुपर मैराथन संडे श्रृंखला। लाइक शेयर के साथ बताइएगा। और आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मुलाकात करते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की बेहतरीन क्वेश्चन। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि।